मौसम चाहे जो भी हो शरीर पर पसीना आता ही है गर्मियों और उमस भरे मौसम में तो पसीना के कारण हालत खराब हो जाती है इस वज़र से कहीं आने जाने की भी इच्छा नहीं होती और यह समस्या चिड़चीडा भी बना देती है लेकिन कुछ तरीके हैं जो इस परेशान को काफी हद तक दूर कर सकते हैं शरीर पर बाल यानी ज्यादा पसीना इसलिए टाइम टू टाइम शेफ करते रहे या फिर वैक्सिन करवाते हैं इसे स्कीन के पोर्स को भी क्लीन रहने में मदद में देगी और जो पसीने की समस्या को भी कम कर देगी स्कीन के हाइडरेशन को बनाए रखने के लिए लोशन या क्रीम वेहत जरूरी है हलंकी इसके कारण पसीना भी ज्यादा आता है इसे बचने के लिए ऐसे लोशन या संस्क्रीम चुने तो वाटर या जेल वेर्स हो आप चाहे तो ऐलोवेरा या समर स्पेशल लोशन भी माता है ऐसे कपड़े पहने जिसमें हवा आर पार हो सके कॉटन इसके लिए बेस्ट चॉइस है साथ ही में कलर भी लाइट चुने ज्यादा डार्क कलर ज्यादा गर्मी वर संग लाइट सोकते हैं जिसे बॉडी का तापमान भड़ता है और पसीना ज्यादा आता है इसलिए लाइट फैब्रिक और कलर के कपड़े बेस्ट चॉइस है कम पसीने के लिए बॉडी को बाहर ही नहीं बलकि अंदर से भी कूल रखने की जरूरत है इसके लिए आप छांच, तई, रसी, नारियल, पानी, ताजे, फलो के जूस, सबजियों के जूस आदी को पी सकते हैं ज्यादा ओयली, स्पाइजी, नॉन वेज और फास्ट फूट खाने से बचे इन सब को पचाने में बॉडी ज्यादा एनरजी लेती है, जिससे पसीना भी ज्यादा आता है एपल साइड विनेगर को एक बॉल में निकाल कर और रूई की मदद से अपने बॉडी के उन हिस्तों पर लगाएं जहां आपको सबसे ज्यादा पसीना आता है इसे भी आपको राहत मिलेगी